अधरद आधर धे सवागत थे आप सबीका फिरसे एक नए व्लोग में कुक्विती रीना के ब्लॉग में तो चलिए फिरसे एक नएं वीडियो शुरू करते हैं जैसा कि आप लोग पहसे करके लोगे में कीस तरह चींट करें चरोई के सब्सक्राइबर और वीडियो को सुरू करते हूं देख़े मैंने यहाँ च्छिटे लीआ है जैस Keith कि मैंने दिखाया उसके नियुकि दोthis करके उसे कट कर ली हूं आप लोग देख ही पा रहे होंगे मैने किस तुरह से cut kiya और मैं आप लोगों को दिखा भी रही हूँ तो और यहां पे दो बरे प्याज को मैं पीस के paste बना लेंगे मिक्सिकेजार में डालके यहां मैंने पानी दे दिया है, प्याज भी दे दी हूँ, और डगा दी और तियार हो गया प्याज का पेष्ट, आगे देखें मैं क्या कर रही हूँ फिर से, गैस ओन करके मैं करहाई चला दी हूँ, करहाई गर्म होने के लिए दे दी हूँ, करहाई गर्म हो जाएगी तो मैं सरसों का तेल डाल देने के बाद यहां आलू को धो के मैं ने छली में रख दिया है कि संब पानी निकल जाये तो तेल इधर गर्म हो चुकी है मैं आलू इसमें डाल देती हूँ और आलू को 5-7 मिनट तक मैं अच्छे से लाल रंग के कलरक में भूनूंगे मैं याँ पे धीमे आज पर गेस के दिरे दिरे आलु को भून रही हूं और जो प्याज का पेस्ट में ने बना कर रखा था वो काटोरी में ले लिया है स्वादनुसर नमक ले लिया है हल्दी पौडर ले लिया है और दर्चमच जीरा धनिये का पौडर ले लिया है इधर एक चमच कस्मरी लाल मिर्च पौडर ले लिया है और थोरे सी तिखी लाल मिर्च पौडर थोरसा गोल की गोल मरिश का पौडर और एक चमच गरम मसाला सभ को मैं मिला के इसका पेष्ट तैयार कर लोगी प्यास्ट तैयार होने के बाद आलो देखे पुरी तरह से लाल हो गया है उसे मैं एक प्लेट में निकाल देती हूं देखे मैं दिखा रहे हूं आलो कितनी अच्छी से भोन गई है तेल बचा हुआ था तो मैं उसी में दो चमच जिरा दे देती हूं और एक हरी मिर्च भी डाल देती हूं जिरा हरी मिर्च भूल जाने के बाद थोरा सा एक तेश पत्ता को भी मैं तोर के डाल देती हूं इस सभी भून जाएंगे तो मैं इसमें मसाला मिला दूंगी जो मैंने पिष्ट तियार करके रखा हुआ है और इस मसाले को मैं अच्छे से भूनूंगी मसाला बहुत ही अच्छे से भून गई है जैसा कि आप लोग देख पार है मैं यहाँ पे थोड़ा सा चीनी मिला रहे हूँ आप लोग को डालना होगा तो डालिएगा यह ओप्सनल है मुझे अच्छा लगता है थोड़ा सा मीठा पसंद है इसलिए मैं थोड़ा सा चीनी डाल देती हूँ इससे सब्जी में स्वाद और भी बढ़ जाता है मसाला पूरी तरह भून जाने के बाद जो भूना हुआ अलू था अब मैं वो डाल देती हूँ और फिर मैं थोड़ी दे मसाला के साथ आलू को भूनूंगी और जिस तरह से मैं बना रही हूँ आभी उस तरह से बनाईएगा तो आलू की सब्जी खाने में बहुत ही अच्छी लगीगी इसे आप चावल के साथ रोटी के साथ पूरी के साथ जैसे भी खाए खा सकते हैं गैस का फ्लेम कम है और मैं इसे ढख ढख के अच्छे से भून रही हूँ दो से तीन वार मैं कम आज पर ढख ढख के आलू को इस तरह से भूनी हूँ देखे मैं दिखा रहे हूँ आलू कठ हो गया है आलू पख गया है थोड़ा सा और थोड़ा सा बाकी बचा हुआ है अब मैं इसमें अपने अंदा से पानी दे दूँगी आप चाहें जैसे भी खाएं जितना पानी लगे उतना ही दें देखे मैं पानी दे देती हूँ और फिर चलाके मैं इसे ढख दूँगी अभी मेरा गैस फुल फ्लेम पर है और मैं फिर से इसको ढख देती हूँ थोड़ी दर आलूट पकने के बाद फिर से मैं चला रही हूँ और देख रही हूँ कि आलू पुरी तरह पका है यकिने देखिए आलू पुरी तरह से पक गिया है और इसे मैं फिर से ढग दोंगे और थोड़ी दर और पकाऊंगे हम लोग जिस तरह से सस्ते सवरते हैं सस्ते सवरने में भी काफी टाइम लगता है बहुत सरा मेकप करना पड़ता है उसी तरह से खाना भी बनाना पड़ता है दिरे-दिरे थोरी देर ढग देने के बाद फिर से देखिए मैं दिखा रहे हूं और फिर चला के दिखा रहे हूं आलो की सबजी बन के तियार हो गई है, अब मैं गैस को बंद कर देती हूं, और धक कर रख देती हूं, जब खाना होगा तब मैं उसे सर्व करूँगा, देखिए थोरी दर के बाद आलो की सबजी ठंडी हो गई थी, तो मैं आप सबको दिखा रही हो, ताकि मैं खाने के लिए आप मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लें आप लोगों के सपोर्ट से मैं आगे पर पाओंगी आप लोग के सपोर्ट के लिए बहुत सारा धन्यवाद